दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas NYMEX Future की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Natural Gas NYMEX का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो ये लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल रह सकता है और उसे देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम से Natural Gas NYMEX Future का चार्ट। दोस्तों, यहाँ हमने देखा कि मार्केट में एक सेलिंग थी, कंसोलिडेशन कंटिन्यू रहा। ये आपको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे शो हो रहा है, इसलिए आप थोड़ा सा ठीक से समझ नहीं पाएंगे इस चीज़ को कि इससे पहले का ट्रेंड कैसा है कैसा नहीं है। तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे अभी फ़िलहाल आपको एक कंसोलिडेशन नज़र आ रहा है जिसमें मार्केट जो है इस रेंज में एक सपोर्ट लेने के बाद इन प्राइसेस पे होल्ड कर रहा है, इन प्राइसेस में भी अपर बैंड पर। ठीक है, तो चलते हैं थोड़ा सा और आगे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ पर हमें थोड़ा सा ट्रेंड क्लियर होना शुरू होगा। यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ पर भी इससे पहले का ट्रेंड हमें नज़र नहीं आ रहा, पर मार्केट में एक डाउन साइड थी थोड़ी सी जो कंटिन्यू थी, उसके बाद थोड़ी सी अपसाइड आई। ये एक्चुअली अपसाइड नहीं है, रिकवरी थी। आपको जब और ज़्यादा चार्ट शो होगा तो वहाँ पर आपको समझ में आएगा। ये वीकली क्लोजिंग जो थी इसकी वो यहाँ पर हो गई 2.55 या 56 के बीच में, यहाँ इसकी वीकली क्लोजिंग हो गई। वीकली ओपनिंग जो हुई थी इसकी वो काफ़ी अच्छा गैप डाउन के साथ दिखाया था मार्केट ने अपने आप को। इसके बिल्कुल लोएस्ट प्राइस के आसपास मार्केट ओपन हुआ और वो down side selling pressure continue रहा। नीचे के लेवल्स देखे पर मार्केट में एक छोटी सी इसने एक डाउन साइड जो थी वो एक्सटेंड करी और उसके बाद मार्केट एक साइडवेज ट्रेंड लेके आगे की तरफ चलता रहा, जिसमें एंड में थोड़ी सी रिकवरी आनी शुरू हुई और अभी फ़िलहाल मार्केट ओपन हो चुका है और मार्केट इस रेंज में ट्रेड कर रहा है। करंट प्राइस है 2.45। थोड़ा सा और आगे चलते हैं, देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। आइए एक घंटे की तरफ चलते हैं। दोस्तों, यहाँ पर अगर हम देखें तो मार्केट में एक स्ट्रेंथ थी, थोड़ा सा रेजिस्टेंस फेस किया, उस प्राइस को मार्केट ने ब्रेक किया और ये डाउन साइड में कन्वर्ट हुआ। एक डाउनफॉल जो था वो काफ़ी स्ट्रांग था। ये सिंगल डे की एक डाउन साइड है। उसके बाद मार्केट ने थोड़ा सा इस तरीके का व्यू लेके एक रिकवरी दिखाने की कोशिश करी और मार्केट यहाँ पर आकर क्लोज हो गया।
नेक्स्ट वीक की जो ओपनिंग है, मतलब इस वीक की वीकली जो ओपनिंग रही है कल की, वो एक गैप डाउन ओपनिंग थी और उसके बाद मार्केट इस तरीके का एक व्यू लेके थोड़ा सा आगे की तरफ अपने आप को ले जा रहा है। आगे का क्या व्यू है, किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं, कौन से प्राइस हैं जो इसमें थोड़ी सी स्ट्रेंथ दिखा सकते हैं, वीकनेस किस तरीके से हम सोचेंगे, क्या व्यू है, उन सब चीज़ों पे अभी हम बात करेंगे। चलते हैं थोड़ा सा आगे चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ हम देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। मार्केट में स्ट्रेंथ थी, ऊपर के प्राइसेस पे होल्ड करने की कोशिश करी, नीचे फिर थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश करी। यहाँ एक ब्रेकआउट लेवल था जिसे मार्केट ने ब्रेक नहीं किया था, उसके नीचे रहते ही मार्केट ने एक अपनी सेलिंग को कंटिन्यू रखा और एंड होते होते थोड़ी सी रिकवरी दिखानी शुरू करी और वहाँ से फिर एक स्ट्रेट डाउनफॉल, वीकली ओपनिंग काफ़ी अच्छे से गैप डाउन ओपनिंग, और यहाँ पर थोड़ा सा मार्केट अपने आप को स्टेबल करता हुआ नज़र आ रहा है। ठीक है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार डेली चार्ट्स की तरफ, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें तो ये पूरा का पूरा पार्ट जो था वो एक कंसोलिडेशन फेज़ में था। मार्केट में एक ब्रेकआउट आया, ऊपर के प्राइसेस पे गया, यहाँ प्राइसेस होल्ड किए, थोड़ा सा नीचे, फिर सपोर्ट मिला, रिकवरी, उसके बाद थोड़ा सा और ऊपर इस कॉन्ट्रैक्ट में, नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में और थोड़ी सी डाउनफॉल के साथ मार्केट यहाँ क्लोज हुआ। करंट कॉन्ट्रैक्ट में प्राइसेस ऊपर होल्ड करने की कोशिश कर रहे थे पर ज़्यादा टाइम तक होल्ड नहीं कर पाए, ब्रेकडाउन, डाउनफॉल, और अभी करंटली मार्केट इन प्राइसेस पे अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश कर रहा है। इस तरीके का एक ट्रेंड हमें Natural Gas के चार्ट में नज़र आ रहा है। देखिए डेली चार्ट्स पे अगर आप एक नज़र डालेंगे तो आपको चीज़ बहुत आसानी से क्लियर होगी कि डाउनफॉल है। इस डाउनफॉल में मार्केट को देखिए, जब भी कोई एक स्ट्रेट डाउनफॉल या एक अपवर्ड रैली होती है तो उसमें मार्केट को छोटा सा भी अगर कोई मार्केट रुक जाता है जहाँ पर, तो वहाँ पर वो उसका कंसोलिडेशन फेज स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद मार्केट फिर से अपनी या तो स्ट्रेंथ या वीकनेस दिखाता है जो उस रैली को फर्दर एक्सटेंड करता है। ठीक है, कि वो ऊपर जाना है या नीचे जाना है, उसके बाद प्राइस डिसाइड करते हैं कि किस तरीके से हमें आगे मूव करना है। यहाँ पर अभी करंटली प्राइस होल्ड कर रहे हैं, आगे का क्या व्यू है, किस तरीके से मार्केट चल सकता है, उसको लेकर अभी हम देखेंगे। आइए वापस चलते हैं, एक घंटे का मेरे ख्याल से टाइम फ्रेम ठीक रहेगा। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे यहाँ पर हम उन लेवल्स को डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए आज इम्पोर्टेंट हो सकते हैं और व्यू जो हमारा सिर्फ इंट्राडे का पार्टिकुलर रहना है। देखिए एक चीज़ ज़रूर है कि Natural Gas के प्राइसेस में अभी हम एक डाउनफॉल देख रहे हैं, डाउन ट्रेंड देख रहे हैं। इस डाउन ट्रेंड में अभी NYMEX Future के चार्ट्स में जो एक सपोर्ट हमें नज़र आ रहा है वो हमें 3.08 से 3.06 के प्राइसेस में, वो सॉरी 2.36 के से लेकर 2.38 तक के प्राइसेस में हमें नज़र आ रहा है। इसने जो अपना लोएस्ट प्राइस बनाया था वो 2.38 के आसपास का ही बनाया था एग्जैक्ट। जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है वो है 2.36 से 2.38, ठीक है। यहाँ से मार्केट थोड़ा सा सपोर्ट ले रहा है। कोई भी क्लोजिंग 2.36 के नीचे अगर होती है तो फर्दर डाउनसाइड को एक्सटेंड कर सकती है, ठीक है। तो इस बीच मार्केट को एक सपोर्ट मिलने के पूरे पूरे चांसेस हैं। अगर आज मार्केट वापस नीचे जाता है 2.37 के आसपास तक अगर टच करके किसी प्राइस को फिर से रिकवरी दिखाता है और इस प्राइस को अगर ब्रेक कर देता है तो वो हमारे लिए एक काफ़ी अच्छी कंफर्मेशन होगी कि मार्केट में थोड़ी सी स्ट्रेंथ बन रही है, ठीक है। दूसरा हम क्या देख सकते हैं कि मार्केट में हो सकता है कि इन्हीं प्राइसेस से हमें एक टर्न अराउंड देखने को मिले। तो हमें सबसे पहले मार्केट में बिल्कुल इससे एक सेंट ऊपर 2.46 के ऊपर जैसी मार्केट आकर अपना 10-15 मिनट का टाइम होल्ड कर लेगा तो मार्केट में थोड़ी सी वो ये कंफर्मेशन होगी कि थोड़ी सी स्ट्रेंथ आ सकती है, ठीक है। ऊपर में नेक्स्ट जो प्राइस है वो है यहाँ पर 2.52। इस प्राइस को भी मार्केट अगर ब्रेक करेगा तो वो स्ट्रेंथ और ज़्यादा बन सकती है, ठीक है। सबसे पहला प्राइस है 2.46, बिल्कुल उसी प्राइस के आसपास अभी Natural Gas में ट्रेड चल रहा है। 2.46 ब्रेक होते ही थोड़ी सी स्ट्रेंथ बननी शुरू होगी, प्राइसेस ऊपर आने शुरू होंगे और ऊपर में जो नेक्स्ट इसका लेवल है वो है 2.52। 2.52 के ऊपर भी अगर प्राइसेस होल्ड कर जाएंगे तो आप थोड़ा एक या मैक्सिमम दो दिन के लिए, उससे ज़्यादा नहीं, आप इस लो को कंसिडर करके आप Natural Gas में कंसोलिडेशन टू अपसाइड व्यू लेकर आगे की तरफ चल सकते हैं। फ़िलहाल इन लेवल्स पे सेलिंग में थोड़ा रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, या तो आप मार्केट में वेट कीजिए एक प्योर कंसोलिडेशन को ख़त्म होने का। कंसोलिडेशन स्टार्ट हो चुकी है, वो जब ख़त्म होगी आप तब तक उसका वेट कीजिए। फ्रेश सेलिंग मैं कल से ही रिकमेंड नहीं कर रहा मार्केट में ज़्यादा डाउन साइड, क्योंकि मुझे अभी एकदम से लग नहीं रही है। थोड़ी सा थोड़ा सा सपोर्ट लेके मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ एक रिकवरी दिखाने की ज़रूर कोशिश करेगा।
नीचे में जो प्राइसेस है वहाँ से ऑलरेडी मार्केट ने सपोर्ट लिया है। कंफर्मेशन आएगी सबसे पहले 2.46 पे, 2.52 भी अगर ब्रेक हो जाता है तो आप बाय ऑन डिप की स्ट्रेटेजी लेकर मार्केट में बने रह सकते हैं 2.36 का स्टॉप लॉस लेके। ऊपर में एक यहाँ का इस जोन का और अगर एक ब्रेकआउट मिलता है तो वो और ज़्यादा एक स्ट्रेंथ दिखा सकता है। ये वैसे कोई बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल नहीं है, पर इसके बाद मार्केट में और थोड़ी एक स्ट्रेंथ बन सकती है। ठीक है, और थोड़ा और बड़े टाइम फ्रेम पर हम चलते हैं, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। ये चार घंटे के चार्ट पे आप अभी देख रहे हैं, यहाँ से अगर मार्केट में थोड़ी सी भी एक अपसाइड आती है तो इस प्राइस की जो मैं बात कर रहा हूँ, इसका मुझे एग्जैक्टली हाई नहीं पता क्या था, पर जो ब्रेकआउट है वो 2.655 पे है। इस प्राइस को मार्केट अगर ब्रेक कर देगा और इसके ऊपर थोड़ा सा सस्टेन कर जाएगा तो हम इसमें एक अपसाइड रैली देख सकते हैं जो 2.8 तक, 2.80 तक मार्केट को ले जा सकती है। तो इसमें आ, बहुत ज़्यादा सेलिंग में अभी मैं नहीं हूँ। सेलिंग अगर आती है तो उसमें थोड़ा सा मैं कंसोलिडेशन का वेट करता हूँ, वेट कर रहा हूँ। कंसोलिडेशन के बाद अगर मार्केट उस सेलिंग को अगर एक्सटेंड करेगा तो वो एक अच्छी स्ट्रेटजी होगी मार्केट में सेलिंग में एंटर करने के लिए। अदरवाइज़ आप थोड़ा सा बाइंग के एक थोड़ी सी प्राइसेस का वेट कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं और इन इन लेवल्स के ऊपर बाय कर सकते हैं। ठीक है, 2.655 इसमें ब्रेकआउट लेवल है जो काफ़ी मेजर स्ट्रॉन्ग लेवल है। उससे पहले 2.52 के ऊपर मार्केट एक अच्छी स्ट्रेंथ दिखा सकता है। 2.52 के बाद 2.655 का लेवल है, तो आप देख सकते हैं कि जो बीच की जो स्पेस है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, आपको अच्छा प्रॉफिट हो सकता है उस प्राइस के ब्रेक होने के बाद। और इंट्राडे में, प्योरली इंट्राडे में 2.46 के ऊपर प्राइसेस अगर थोड़ी देर भी होल्ड कर जाते हैं, आप उसमें बाइंग की एंट्री लेके आप बने रह सकते हैं। तो ये था मेरा Natural Gas NYMEX Future पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।